हेलो दोस्तो आपके अपना चैनल इस टौग या तरावित विसाल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं अमबर इंटरप्राइज़ के क्यूटू रिजल्ट के ऊपर यहां पर हम लोग डिसकस करने वाले हैं एंड रिजल्ट के हिसाब से ही हम आगे के डिसीजन लेने वाले हैं जैसे कि इस कंपनी में बाई करना चाहिए या फिर इस कंपनी के सेर्स को सेल कर दीना चाहिए या फिर होल्ड करना चाहिए तो ये चीज़े हम लोगों को इनके रिजल्ट के देखने के बाद ही मालूप चलेगी तो चलिए सीरा चलते हैं इस कंपनी के रिजल्ट के ऊपर तो आप हम यहाँ पर रिजल्ट के ऊपर आ गए हैं सबसे पहले आपको बता है कि जितने भी फिगर्स देखने को मिलेंगे वो रुपी सीन लाक्स में रहने वाले हैं यहाँ पर सिप्तमबर क्वाटर का डाटा मतलब इस बार का डाटा यहाँ पर इस लाइन के अगर हम लोग को देखने को मिलने वाला है तो आप यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं कि अक्छर बहुत ही छोटे हैं ठीक है तो यहाँ पर हम लोग चीजों को देखने वाले है ताकि अच्छे से यहाँ पे समझ में हैं तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम लोग total income की यहाँ बाते करे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि last year की बात देखे तो 23,345, last quarter की बात देखे तो 825, एंड अभी की performance की बात देखे तो 35,356 हम लोगों को देखने को मिल जा रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अच्छा sign हम लोगों को quarterly basis पे देखने को नहीं मिल ला है, तो यह एक बोल सकते हैं कि negative point यहाँ पे शुरू में हम लोगों को देखने को मिल लाइए, लेकिन अगर यहाँ पे हम लोग यह early basis पे अगर देखें तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे revenue में हम लोगों को jump देखने को मिल लाइए, जो कि एक अच्छी बात हैं, आगे बढ़ते हैं कुछ और भी चीज़े हम लोग देखेंगी जैसे कि expenses की अगर यहाँ पे हम लोग बाते करें दोस्तों तो यहाँ पे expenses आप देख सकते हैं कि इस बार का जो expenses है 36, 160, last quarter, 57, 0, 80, and last year 24, 886, सो दोस्तों यहाँ पे यह भी देखिए कि same revenue के हिसाब से ही हम लोगों को यहाँ पे quarterly में जो expenses है दोस्तों वो down हम लोगों को देखने को मिल लाए है, ठीक है, देन दोस्तों आते हैं यहाँ पे हम लोग अभी देखने कुछ और करें चीज़ें यहाँ पे एकजस्मेंट जैसे हुई हो तो अगर उसको यहाँ पे एक बार देख लें तो यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ने वाले उसके बाद तो ऐसा देखा जाए तो यहाँ पे कोई इस तरह की एक्जिस्मेंट नहीं है तो सीधा हम लोग दोस्तों यहाँ पे net profit for the period आप पर आते हैं मतलब सभी तरह के taxes देने के बाद जो profit यहाँ पर बना है जो एक्सेस्टनल आइटम है अगर उसको भी हटाने के बाद जो profit होता है उसी को बोलते है net profit for the period ठीक है तो उसकी अगर यहाँ पे हम लोग बाते करें तो दोस्तों यहाँ पे हैं चलिए ठीक है इसको zoom कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि last year के performance की अगर यहाँ लोग बाते करें तो minus में 860 था ठीक है जून क्वाटर की बाते करें तो पलस में 689 था अभी की बाते करें तो माइनस में 506 हम लोगों को देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर इसके परफॉर्मेंस को आप देखेंगे तो हम कह सकते हैं कि एक साल पहले कमपनी घाटे में ज़्यादा थी अभी यहाँ पर कम घाटे में देखने को मिल ले यह एक अच्छा साइन देखने को मिल लेकिन लेकिन यहाँ पर आप दे सकते उतार चड़ाओ देखने को मिला मतलब कंपनी साथ सो प्राफिट में जहां पर दीख रहे थी तो यह एक बड़ा निगेटिव पॉइंट यहां पर हम लोगों को देखने को मिल जा रहा है सो दोस्तो देखिए इनका जो रिजल्ट है दोस्तो हम बोल सकते हैं कि हम लोगों को उतना अच्छा देखने को नहीं मिला जितना हम लोगों ने यहां पर उम्मीदे की थी तो यहाँ पे हम लोग को देखना ये है कि मंडे को यहाँ पे मार्केट क्या रिस्पॉंस लेती है जहाँ तक उम्मेद है आप लोगों को गिराबट ही देखने को मिलेगी वहाँ पे EPS भी आप देख सकते हैं दोस्तों EPS भी सेम हम लोगों को देखने को मिलता अगर दोस्तो इनके result की overall अगर यहाँ पर हम लोग बाते करें तो हम बोल सकते हैं कि इनका result यहाँ पर हम लोगों को खराब ही यहाँ पर देखने को मिल जा रही है अबि हम सीधा अपने एक कंपनी को उपार आगा जिसमें आप देख सकते हैं कि इनहीर का यहाँ पर हम लोगोंने रिजल्ट देखा जो की एकदम खराबी हम लोगों को देखने को मिला है याप आप देख सकते हैं कि Friday को मार्केट ने आप बता भी दिया था हिंट भी दिया था कि इसमें हम लोगों को गिरावाट मतलब इनका जो रिजल्ट है वो जादा अच्छा देखने को नहीं मिलेगा इसी वज़ा से आप देख सकते हैं कि 4% से जादा कि गिरावाट इसमें देखने को मिल लगी है एंड सबसे बड़ी बात यह है कि previous close के down में यहाप देखिए और company open होते हुए देखने को मिले उसके बास से भी यहां पर सीधा नीचे ही जाते हुए हम लोगों को देखने को मिल जा रही है तो अभी आते हैं उस questions के उपर की result के basis पे इस company में क्या करना चाहिए दोस्तों देखिए सबसे पहले आप इस company को अगर एक साल का data देखेंगे ठीक है तो यहां पर देखिए इस position से अगर यहां पर हम लोग बाते करें मार्च से ले करके अभी तक देखा जाए तो कुछ खास आप लोगों को returns देखने को नहीं मिलेगा यहां पर देखिए आप लोगों को minus में ही देखने को मिल जा रहा है ठीक ह तो यह एक चीज़े उसके बाद यहां पर कई सारी चीज़े यहां पर चल लही थी ठीक है उसके बजिसे पर यहां पर यह चीज़े हम लोगों को देखने को मिल जा रही है तो देखा जाए तो maximum अगर चाट अगर आप इंका देखेंगे तो maximum तो performance अच्छा है लेकिन यहां पर present time में result के इसाफ से हम कहा सकते हैं कि बड़ी गिरावाट यहां पर हम लोगों को देखने को मिल सकती है तो सहाई से आप यहां पर आप लोगों को यहां पर क्या करना चाहिए अराम से बात है सिंपल सी बात से दोस्तों result खराब आया है तो अभी आप लोग को खुद decision ल आप लोग बाइं लगा करके यहां पर और बाइं कीजी का लेकिन ध्यान रहें quarter 3 अगर यहां पर खराब आता है तो समझ जाईएगा इस company में से निकलना ही आप लोगों को लिए यहां पर समझदारी होगी मेरे इसाफ से देखा रहा तो इस company से अभी यहां पर निकलना ही बेटर रहेगा एंड मंडे को साइस से इस company में आउर भी बड़ी गिरावाट यहां पर हम लोगों को देखने को मिल सकती है तो इस company स्रेटर जितने विची ने थे हो सभी मैंने आपको बता दी सो मिलते है नेक्ट वीडियो में नेक्ट आपके के साथ तब तक लिए जाहिन है